मेरी अपनी सबकी है ये। मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती। आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें आपकी बातें। हर मुश्किल का हल है सुझाती, जीने की एक राह दिखाती, अंधियारे में राह दिखाती। आपकी बातें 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 आपकी बातें।
दर्शकों नमस्कार और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का दूरदर्शन छत्तीसगढ़ के सजीव प्रसारण में। कार्यक्रम है आपकी बातें और कार्यक्रम की आज की इस कड़ी का विषय है जलवायु परिवर्तन और बढ़ता तापमान। बतौर विषय विशेषज्ञ के रूप में आज हमारे साथ हैं डॉक्टर के सुब्रमण्यम जी। आप हैं सदस्य राज्य योजना आयोग छत्तीसगढ़ से। सर आपका बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में।
Thank you नमस्कार।
विषय अंतर्गत मैं बात शुरू करना चाहूँगा क्योंकि विषय बहुत बड़ा है और आपकी उपस्थिति का लाभ मिले दर्शकों को। हम देख रहे हैं कि केवल राष्ट्रीय स्तर पर नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जलवायु परिवर्तन हो रहा है। तो सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहूँगा कि क्या इसकी प्रमुख वजह मानते हैं?
देखिए, जलवायु परिवर्तन से पूरा विश्व चिंतित है इस समय और विश्व समुदाय के सामने सबसे बड़ी चिंता का विषय यही है कि इसका कोई तत्काल इसमें कोई हल निकलता दिखता नहीं है।
जी। जी जी।
इसका तत्काल हल तो तब निकलेगा जब हमारी जो निर्भरता है, आज की तारीख में हमारी निर्भरता जीवाश्म ईंधन के ऊपर बहुत ज़्यादा है, जिसको हम फॉसिल फ्यूल कहते हैं।
जी जी।
यानी कोयला है, डीजल है, पेट्रोल है, केरोसिन है, या लकड़ी जला करके हम ऊर्जा प्राप्त कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म, जी जी।
पहले ज़माने में हमारे कल कारखाने लकड़ी पे ही चला करते थे, कोयले पे ही चला करते थे।
जी जी।
तो अब जो बेतहाशा औद्योगिकीकरण हुआ, जो मशीनी युग आया, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जिसे हम कहते हैं, उसके कारण एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज बढ़ने लगा।
जी।
जब कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज बढ़ने लगा, खेती की ज़मीन बढ़ने लगी, तो खेती की ज़मीन से मीथेन गैस निकलने लगी, तो मीथेन एक बहुत बड़ा कारक था। उद्योगों का सिलसिला बढ़ा तो उसमें बहुत सारे हाइड्रोफ्लोरोकार्बन या परफ्लोरोकार्बन, ऐसी बहुत सारी चीज़ें, रासायनिक चीज़ें आने लगी।
जी।
नाइट्रस ऑक्साइड का कंसंट्रेशन बढ़ने लगा।
हम्म।
इन तमाम चीज़ों को वाटर वेपर, वाष्पन, गर्मी बढ़ी तो वाष्पन बढ़ा और वाष्पन के कारण जो जलवायु है हमारी वो उसमें तब्दीली आने लगी, गर्मी बढ़ने लगी।
यस, बिल्कुल। यस, वाष्पन
और ये सारे जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, सम्मिलित रूप से हम ग्रीन हाउस गैसेस कहते हैं, और ये ग्रीन हाउस गैसेस के कारण पृथ्वी का तापमान बढ़ने लगा।
जी जी। जी जी जी।
और पृथ्वी का तापमान बढ़ने का मुख्य वजह यह है कि जो सूरज की रोशनी धरती पे आती है और धरती गर्म होती है, पहले ये गर्मी निकल जाती थी एटमॉस्फेयर में।
सर। हम्म।
अब एटमॉस्फेयर में चूँकि कार्बन डाइऑक्साइड की परत जम गई, उसके में नाइट्रस ऑक्साइड आ गया, मीथेन आ गया, वाटर वेपर्स आ गए, यानी वाष्प आ गए, तो इसके कारण ये गर्मी बाहर नहीं निकल पाती और वो गर्मी धरती को गर्म करती जाती है।
हम्म। यस। हम्म हम्म। राइट।
तो जितना ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन बढ़ेगा, देखिए औद्योगिक क्रांति के पहले हमारे एटमॉस्फेयर में 200 पार्ट्स पर मिलियन यानी 200 भाग प्रति 10 लाख भाग में कार्बन डाइऑक्साइड का सांद्रण होता था।
जी जी। अच्छा।
जो औद्योगिक क्रांति के बाद ये बढ़ के 400 के ऊपर चला गया और आज करीब 420 के आसपास पार्ट्स पर मिलियन यानी हर 10 लाख में 420 पार्ट जो है कार्बन डाइऑक्साइड का हो गया।
हम्म। जी जी जी।
तो ये बेतहाशा बढ़ रहा है और इसके जो है ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो अगर आप देखें तो अगर कार्बन को हम एक मान लें तो मीथेन जो है वो 25 गुना ज़्यादा गर्म करता है और इसके अलावा अगर नाइट्रस ऑक्साइड की बात करें तो तकरीबन ये 300 गुना गर्म करता है।
अच्छा। हम्म।
और जिसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन की बात कर रहा हूँ या परफ्लोरोकार्बन की बात कर रहा हूँ, ये सब हज़ार से लेकर दस हज़ार गुना तक गर्म करने के लिए ये उत्तरदायी होते हैं, क्योंकि ये सूरज की रोशनी में इंफ्रारेड रेज होती हैं और इंफ्रारेड रेज वो होती हैं जिसको हम कह सकते हैं कि वो अधोरक्त जो प्रकाश किरणें हैं वो गर्म पैदा करती, गर्मी पैदा करती हैं और वो गर्मी के कारण पूरे हवा में, वायुमंडल में गर्मी बढ़ जाती है, क्योंकि सूरज की रोशनी ये पार्टिकल्स अवशोषित करते हैं और अवशोषित करने के बाद जब विकिरण करते हैं ये, तो ये पूरी गर्मी सब जगह फैल जाती है।
जी जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
और इसका नतीजा ये होता है कि हमारे जो हिमनद हैं, जो जिसको ग्लेशियर्स कहते हैं, ये पिघलने लगते हैं।
हम्म हम्म हम्म। राइट।
और ये जब पिघलते हैं, आपको मालूम है बहुत सारी नदियाँ जो है हमारी उसी से आती है, ग्लेशियर के मेल्ट होने से ही पानी आता है।
पानी यस जी जी।
तो हमारे नदियों में खतरा इस बात का बढ़ जाता है कि नदियों में बाढ़ की स्थिति निर्मित हो जाएगी। ये पानी समुद्र में गया तो बहुत सारे हमारे जो द्वीप समूह हैं, जो लो लाइंग एरियाज़ में हैं, नीचे हैं, उनके डूबने का खतरा हो जाएगा।
हाँ उनके डूबने का खतरा बढ़ जाएगा।
वहाँ से लोगों को मुख्य लैंड में, मेन लैंड में आना पड़ेगा। तो क्लाइमेट रेफ्यूजीज़ कहेंगे हम उन लोगों को, ऐसे लोग जो जिसको आप शरणार्थी कहते हैं, वो जलवायु परिवर्तन के कारण बेचारे शरणार्थी होंगे और वो हमारे मेन लैंड में आने लगेंगे।
बिल्कुल आने।
तो ये सारी समस्याएँ इसके साथ जुड़ी हुई दिखती हैं।
सर, आपने जो बात बताई कि जलवायु परिवर्तन के साथ में ग्लोबल वार्मिंग, बढ़ता हुआ तापमान जो है वो तो काफ़ी कुछ क्लियर हो गया, लेकिन उसके साथ साथ हम ये भी सुनते रहते हैं कि हिमयुग की वापसी हो रही, जहाँ बर्फ़बारी हो रही है वहाँ ज़रूरत से ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है। और ये अभी हमने पिछले दिनों में देखा, हम अगर अपने देश की बात करें तो चाहे हिमाचल की बात करें, जम्मू कश्मीर की बात करें, तो वहाँ पर इतनी बर्फ़बारी हुई और इतनी देर तक हुई, अभी भी कई जगह पे जो है वो स्थिति बनी हुई है और इसीलिए शायद ठंड अभी पूरी तरह से गई नहीं। लेकिन दोपहर का तापमान और दिन के और सवेरे रात के तापमान में काफ़ी फ़र्क नज़र आ। तो मैं यहाँ पर ये जानना चाहूँगा कि ग्लोबल वार्मिंग तो समझ में आता है, हिमयुग की क्या वजह हो सकती है?
दरअसल में देखिए, जलवायु परिवर्तन अपने क्या, अपने साथ क्या-क्या परिवर्तन लाता है, इसका पूर्वानुमान लगाना बड़ा मुश्किल होता है। इतने सारे एडवर्स क्लाइमेटिक इवेंट्स हो रहे हैं, इतने इरेटिक हो रहे हैं। देखिए, बारिश का पानी, पहले हम कहते थे कि साहब पंद्रह जून तक हमारे यहाँ बारिश आ जाती है, अब आप देख रहे हैं पंद्रह जुलाई तक बारिश नहीं होती है।
हम्म। पंद्रह जुलाई तक, यस।
वैसे कब ये बारिश बंद हो जाएगी, कितना लंबा ड्राई स्पेल चलेगा, एक, एक बारिश का दौर आया और दूसरे बारिश के बीच में लंबा गैप आ जाता है, ड्राई स्पेल आ जाता है।
जी।
तो हमारे किसानों को भी बड़ा नुकसान होता है, क्योंकि पहले वो बोते हैं और बोने के बाद समय पे पानी नहीं गिरा तो ड्राई हो जाता है।
हाँ, यस।
तो यह इरेटिक रेनफॉल है, या कभी आया तो इतना ज़्यादा बारिश हो गई, लगातार बारिश हुई, या कहीं बादल फट गया, जैसे आपने देखा केदारनाथ में बादल फटा, जिसके कारण बहुत ज़्यादा नुकसानी हुई, भूस्खलन की घटनाएँ होती हैं, हमारे जो बांध होते हैं उसमें गाद जमनी शुरू हो जाती है, तो जो हमारे बांधों की जल धारण क्षमता है वो कम हो जाती है।
हाँ, बादल हम्म।
तो बहुत सारे ऐसे इसके जो, जो इफेक्ट हैं, जो इसके प्रभाव हैं, ये दुष्प्रभाव बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो पूर्वानुमान लगाना बहुत मुश्किल काम होता है, क्योंकि ये जलवायु परिवर्तन कोई एक वर्ष में या दो वर्ष में होने वाली घटना है नहीं।
मुश्किल। हम्म।
ये जो मौसम चक्र में परिवर्तन हो रहा है, ये दरअसल में लॉन्ग टर्म अगर आप क्लाइमेटिक इवेंट्स को देखें, जलवायु में जो परिवर्तन आ रहा है उसको देखें, तो उसका असर हमारे मौसम में भी तब्दीली होते दिखाई दे रही है।
बिल्कुल सही कह रहे हैं सर आप। और यहाँ पर एक प्रश्न और जो जहन में आता है कि हिमयुग की बात कर लें या चाहे हम ग्लोबल वार्मिंग की बात करें, पिछले कुछ दशक से जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं वो ज़बरदस्त तरीके से बढ़ी हैं। अभी तुर्की और इसमें जो भूकंप आया है तो बहुत ज़्यादा कैजुअल्टीज़ तो देखने को मिली रही हैं, लेकिन इस हद तक कि पूरे के पूरे शहर के शहर ज़मींदोज़ हो गए, तो इसकी भी क्या वजह ये जलवायु परिवर्तन ही?
नहीं, देखिए, भूकंप आने के कारण कुछ भिन्न होते हैं।
हम्म।
भूकंप को हम जलवायु परिवर्तन से सीधे तौर पे जोड़ नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ, जितने तूफान आने की जो आजकल जो बारंबारता है, फ्रीक्वेंसी है, वो इतनी ज़्यादा आ रही है। अभी आपने देखा होगा उड़ीसा हर साल एक दो तीन तूफानों से दो चार होता है।
यस, बिल्कुल।
पश्चिम बंगाल, जो हमारे बे ऑफ बंगाल के जो एरिया, बंगाल की खाड़ी से लगे हुए जो प्रदेश हैं, उनमें हमेशा अपनों आपको हर साल में दो तीन बार बड़ा बड़ा कहर ढाता है वो तूफान, और ये घटनाएँ बढ़ती जा रही हैं।
यस, जी।
पहले इतनी फ्रीक्वेंसी के साथ ये घट तूफान नहीं आया करते थे, बट अब वो फ्रीक्वेंसी बढ़ गई है।
नहीं आते थे, बिल्कुल।
अभी आप देखिए, कल परसों वो एक गैब्रियल तूफान आया, उसने न्यूजीलैंड में तबाही मचा दी और न्यूजीलैंड में इमरजेंसी लगानी पड़ी उनको।
जी हाँ, बिल्कुल।
तो ऐसी ये जो फ्रीक्वेंसी है, अमेरिका में आप देखिए, कैलिफोर्निया के जंगलों में बहुत बुरी तरह आग लग गई, उसको बुझाना बहुत मुश्किल काम हो गया था।
हम्म।
ब्राज़ील में आप देखिए, जो अमेज़ान के जंगल हैं उसमें बेतहाशा आग लग रही है, तो कहीं पर पानी एक्सेसिव बाढ़ आ रहा है, कहीं तूफान आ रहा है, कहीं अग्नि दुर्घटनाएँ बढ़ रही हैं। ये तमाम चीज़ें बताती हैं कि वायुमंडल में वो जो शुष्क है, जो ड्राइनेस है, वो बढ़ रही है और गर्मी बढ़ रही है।
हम्म। यस। हम्म। हम्म।
और इसका, इसके बहुत सारे दूरगामी परिणाम हमको अभी भी दिख रहे हैं और आने वाले समय में और इसकी जो भयावहता है और बढ़ती चली जाएगी।
और बढ़ती जा रही। सर आपने जो बिल्कुल सही कहा कि आने वाले समय में और चुनौतियाँ बढ़ने वाली हैं। अब आम तौर पर जब बात करते हैं और एक आम आदमी का ओपिनियन आता है तो वो बोलता है साहब हर चीज़ को वो पर्यावरण संतुलन और असंतुलन की बात करके टाल देता है। ठीक है, वो गलत नहीं है, वो समझ में आता है कि पर्यावरण के साथ में जितनी छेड़छाड़ की है मानव ने उसके रिफ्लेक्सेस और समझ में आ रहे हैं हमारे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी। लेकिन पर्यावरण संतुलन के साथ में और भी जो चीज़ें हैं जहाँ पर एक आम आदमी का सहयोग बहुत ज़रूरी होता है, वो क्या है?
देखिए, इसकी बहुत आम आदमी के जीवन में आ, कुछ परिवर्तन उसको स्वयं से लाने चाहिए, क्योंकि इसका खामियाजा वही भुगत रहा है। तो एक तो हमारी जो इकोनॉमी है, हमारी पूरी अर्थव्यवस्था है, वो बहुत ज़्यादा कार्बन पर आधारित है।
जी।
और हमारी दैनंदिनी के जीवन में भी हम देखते हैं कि ऊर्जा के ऊपर हमारी निर्भरता हर साल बढ़ती जा रही है। हम बिजली का उपयोग करते हैं, हम अपने आवागमन के लिए हम वाहनों का उपयोग करते हैं, और वाहन भी हर आदमी ने अपनी अपनी गाड़ी कर रखी है।
बढ़ फ्यूल का जी।
पहले कलेक्टिव पब्लिक कन्वेंस हुआ करता था, अब हर आदमी ने अपनी अपनी गाड़ियाँ खरीद ली।
हाँ हाँ जी।
तो उन सबका नतीजा ये हुआ कि बहुत ज़्यादा पेट्रोल डीजल के ऊपर हमारी निर्भरता बढ़ गई।
हम्म।
और उनके एग्जॉस्ट से जो फ्यूम निकलने लगा, उनके एग्जॉस्ट से जो धुआँ निकलने लगा, उसने भी ये, उसके अंदर भी ये सारे ग्रीन हाउस गैसेस थे, उसका भी एक प्रभाव पड़ा।
बिल्कुल।
इसके अलावा देखिए, जितना हम, हम जो हम विद्युत का उत्पादन कर रहे हैं वो ज़्यादातर करीब तकरीबन 80% विद्युत का उत्पादन हमारे ताप विद्युत संग्रहों से हो रहा है, संयंत्रों से हो रहा है।
जी।
ये जो ताप विद्युत संयंत्र है कोयले पर चलते हैं।
कोयले पे
कोयले को जला के आप पानी को भाप बनाते हैं और उससे स्टीम टरबाइन को आप घुमाते हैं और बिजली पैदा होती है।
यस।
तो बिजली का की खपत भी हमारी बढ़ती जा रही है। और हम ये भी मानते हैं कि साहब बिजली की खपत का बढ़ना एक विकास का एक पैमाना मान लिया गया है, संकेतक मान लिया गया है। दरअसल में हमारी निर्भरता विद्युत पे, विद्युत ऊर्जा पे जितनी कम हो और या पेट्रोल और डीजल पे जितनी कम हो, उतना हम शायद अपना अपने सहयोग दे सकते हैं इस पे।
हम्म। सहयोग दे सकेंगे। बिल्कुल ठीक कहा आपने सर। दर्शकों, यहाँ पर हम एक छोटा सा विराम लेंगे और विराम के बाद हम तुरंत आपसे इस विषय पर और चर्चा करेंगे। आप कहीं मत जाइएगा, एक छोटे से ब्रेक के बाद मिलते हैं।
वंदे मातरम वंदे मातरम।
सुफलां मलयज शीतलां सस्यश्यामलां मातरं वंदे मातरं वंदे मातरम।
वंदे मातरम वंदे मातरम।
शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनीम्। सुहासिनीं सुमधुरभाषिणीम्। सुखदां वरदां मातरम्। वंदे मातरं वंदे मातरम्।
वंदे मातरम वंदे मातरम।
दर्शकों, विराम के बाद एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आपका। कार्यक्रम आपकी बातें चल रहा है और विषय है जलवायु परिवर्तन, बढ़ता तापमान। डॉक्टर के सुब्रमण्यम जी हमारे साथ हैं, सदस्य राज्य योजना आयोग छत्तीसगढ़ से। सर, हमारी ब्रेक पर जाने से पहले जो चर्चा हो रही थी कि एक आम आदमी के उसके सहयोग की हम बात करें, जब बात आम आदमी की आई है तो एक प्रश्न मैं आपसे और जानना चाहूँगा कि रोग प्रतिरोधक क्षमता की हम बात करते हैं, इम्यूनिटी की बात करते हैं, ये बदलती हुई जलवायु परिवर्तन और इसका जो मौसमी असर हो रहा है, मौसमी बीमारियाँ भी लगातार बढ़ रही हैं, चाहे वायरल फीवर की हम बात कर लें या दूसरे डायरिया वगैरह की हम बात कर लें, तो ये जलवायु परिवर्तन जो है ये सीधा-सीधा इस पे असर डालता है।
जी हाँ, बिल्कुल सीधा असर डालता है। अगर पृथ्वी का तापमान बढ़ रहा है तो निश्चित रूप से वाष्पन की रफ्तार बढ़ रही है। जब वाष्पन की रफ्तार बढ़ रही है जलों की, तो हमारे जो जल स्रोत हैं उनके अंदर प्रदूषण का भार बढ़ता जा रहा है।
जी। हम्म।
पहले पानी ज़्यादा था, प्रदूषण भार कम था।
जी।
अब पानी हो रहा है कम और प्रदूषण भार बढ़ रहा है, क्योंकि आबादी बढ़ रही है।
जी।
उद्योगों से निकलने वाला जो निस्तारण का पानी है वो बढ़ता जा रहा है और आबादी बढ़ने के कारण जो सीवेज वाटर है वो भी हमारे जल स्रोतों पे आके मिल रहा है। तो निश्चित रूप से इसके कारण पानी में जितनी इम्प्योरिटीज़ होती हैं, जिसको हम फिजिकल इम्प्योरिटी, केमिकल इम्प्योरिटी और बायोलॉजिकल इम्प्योरिटीज़ कहते हैं, ये तीनों बढ़ रही हैं। और जहाँ तक रोग बढ़ने के कारण है तो रोग दोनों तरीके के हैं। ये सभी रोग जल जनित रोग हैं ज़्यादातर। तो इसके केमिकल इम्प्योरिटीज़ बढ़ने के कारण हमारे सेहत को नुकसान पहुँचता है और बायोलॉजिकल इम्प्योरिटीज़ या माइक्रोबियल इम्प्योरिटीज़ जिसको कहते हैं, बैक्टीरिया है, वायरस है, प्रोटोजोन है, इनसे होने वाली बीमारियाँ भी बढ़ती जा रही हैं।
जी, जी।
उसका कारण एक जलवायु परिवर्तन भी है और दूसरा उसका कारण है कि बढ़ती हुई आबादी, उद्योग उद्योग धंधे जो हमारे बढ़ रहे हैं, कल कारखाने जो ज़्यादा लग रहे हैं, उनसे निकलने वाला जो निस्तारण का पानी है, यदि उसे उचित तरीके से उपचारित करके न छोड़ा जाए तो वो हमारे जल स्रोतों को प्रदूषित करते हैं। तो उसके कारण भी ये दिक्कतें आ रही हैं।
जी, जी। जी।
तो अ, सर उसके कॉजेज़ तो काफ़ी कुछ हम चर्चा कर चुके हैं। अब अ, मैं जानना चाहूँगा कि क्या प्रिकॉशंस रहने चाहिए और क्या रेमेडीज़ होनी चाहिए इसकी?
देखिए, शासन स्तर पे केंद्र शासन बड़ा चिंतित है इन विषयों को लेकर के, और केंद्र शासन ने इस बार के अगर आप बजट को भी देखें तो आप पाएंगे कि बजट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें कही गई हैं कि हम धीरे-धीरे ग्रीन इकोनॉमी की तरफ बढ़ें, यानी हमारी जो अर्थव्यवस्था है वो पर्यावरणीय चेतना को लेकर बने।
जी, जी।
तो हमारे प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि 2070 तक हम इसको ज़ीरो कार्बन एमिशन हम कर देंगे, यानी कार्बन की जो उत्सर्जन है जिसके कारण तमाम जलवायु परिवर्तन के जो दुष्प्रभाव हमें सामने दिख रहे हैं, तो उनका अनुमान है कि सन 2070 तक हम कार्बन एमिशन को, मतलब हम नेट ज़ीरो कार्बन एमिशन कर देंगे, यानी जितना कार्बन उत्सर्जित हो रहा है उतना ही कार्बन अवशोषित भी हो जाएगा।
हम्म। जी, जी।
अवशोषित होने के लिए हमारे पेड़ पौधे ज़रूरी हैं, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड का एब्जॉर्प्शन केवल हमारे पेड़ पौधे, यानी हमारा जो जंगल हैं, हमारे जो खेत हैं, हमारे जो समुद्र में जो का, जिनको आप एल्गी कहते हैं, यही उसको एब्जॉर्ब कर सकते हैं।
जंगल है। जी, जी, जी। हम्म, हम्म।
तो इसलिए नेट ज़ीरो कार्बन की दशा में पहुंचने के लिए हमें बहुत ज़्यादा पर्यावरणीय मतलब एफर्ट्स लेने पड़ेंगे, और उनको हम कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्लांटेशन करने होंगे, जंगलों की कटाई को रोकना होगा, जंगलों को विस्तारित करना होगा, बढ़ाना होगा उनके क्षेत्र को, और लोगों के अंदर में एक जागरूकता पैदा करने की ज़रूरत होगी।
लेने पड़ेंगे।
अभी देखिए, आपको बजट में मैं आपको बताऊं, कुछ चीज़ें ऐसी आई हैं कि सोलर पावर को हम बढ़ावा देना चाहते हैं, विंड पावर को हम बढ़ावा देना चाहते हैं।
जी, जी, जी।
इस बार उन्होंने कहा है कि सब हम ग्रीन इकोनॉमी की तरफ बढ़ेंगे, और ग्रीन इकोनॉमी में उन्होंने कहा कि ग्रीन फ्यूल, आजकल हम ग्रीन हाइड्रोजन की बात करते हैं, यानी केवल जल से हम हाइड्रोजन प्राप्त करें।
राइट।
आपको मालूम है पानी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होता है, इनको अगर तोड़ दिया जाए और हाइड्रोजन जो कि काफ़ी उसके अंदर ऊर्जा होती है, तो हमें फिर ये कोयले के ऊपर हमारी निर्भरता कम हो सकती है, क्योंकि हम पानी से ही हाइड्रोजन प्राप्त करके हम बहुत सारी चीज़ें अपनी ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो ग्रीन हाइड्रोजन का ज़माना आ रहा है, ग्रीन अमोनिया की हम बात कर रहे हैं, हम ग्रीन मोबिलिटी की बात कर रहे हैं, यानी आजकल आप देखिए पेट्रोल डीजल के ऊपर निर्भरता कम होते हुए हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स की बात कर रहे हैं, ईवीज जिसे कहते हैं उसकी बात कर रहे हैं।
ये हाँ, जी, जी।
और जब इलेक्ट्रिकल व्हीकल आती हैं तो हमें बैटरी के बारे में क्षेत्र में हम आगे बढ़ रहे हैं, लिथियम आयन बैटरी की बात कर रहे हैं, बहुत सारे नए नए किस्म की बैटरी आ रहे हैं जिसमें एनर्जी स्टोरेज बहुत ज़्यादा है, यानी बहुत लंबे दूरी तक आप एक बार चार्ज करके आप चल सकते हैं।
जी, जी। हम्म।
तो इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स पे आ रहे हैं। ग्रीन बिल्डिंग का कंसेप्ट आ रहा है, यानी आज की जो इमारतें हैं वो इमारतों में इतनी पर्याप्त रोशनी हो कि आपको बिजली की ज़रूरत ही न पड़े, यानी बिजली का उपयोग कम से कम प्रकाश के लिए तो न पड़े।
अच्छा। ना पड़े। हम्म, हम्म।
और वो ऐसी एक बिल्डिंग्स बन रही हैं कि उसमें शायद आपको एयर कंडीशन कंडीशनर के भी उपयोग की ज़रूरत कम पड़ेगी।
अच्छा।
तो आप अपने कार्बन फुटप्रिंट को, यानी कार्बन के ऊपर जो निर्भरता है, उसको कम करने की दिशा में काफ़ी कुछ काम कर रहे हैं। ग्रीन इक्विपमेंट्स की हम बात करते हैं। आजकल आप देखिए, फ्रिज हुआ या एयर कंडीशनर सिस्टम हम खरीदते हैं तो उसमें स्टार रेटिंग होती है।
हाँ, यस।
हम कहते हैं साहब फाइव स्टार रेटिंग का हमको लेना चाहिए। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि वो बिजली की खपत को काफ़ी कम करता है।
कम करता है।
तो उसके लिए एनर्जी ऑडिट करके एक संस्था है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, वो ये सारे इक्विपमेंट्स को स्टार रेटिंग देती है।
जी।
तो यूजुअली हम यही कोशिश करते हैं कि जिसकी स्टार रेटिंग अच्छी है वो उतनी ही ऊर्जा दक्ष उपकरण है।
जी, जी।
तो इसलिए ऐसी उपकरणों का उपयोग हमें करना चाहिए और उस दिशा में सरकार ऐसे ऐसी इंडस्ट्रीज़ को इंसेंटिवाइज भी करती है, उनको बढ़ावा भी देने की कोशिश करती है, उनको प्रोत्साहन भी देती है।
हम्म, हम्म।
तो ये हमारा जो कंसेप्ट है, ये सरकार ने ऐसी योजनाएँ भी बनाई हैं कि जो भी ऊर्जा दक्ष संयंत्र बनाएँगे या ऊर्जा दक्ष उपकरण तैयार करेंगे उन्हें कुछ प्रोत्साहन भी दिया जाएगा।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
इसके अलावा देखिए ग्रीन हाइड्रोजन मिशन में जो अभी बात की है, इस साल उन्होंने 19,700 करोड़ रुपए की राशि हमारे बजट में रखी है।
जी, जी। अच्छा।
तो ये बताता है कि सरकार की प्रतिबद्धता को जाहिर करता है कि वो कार्बन के ऊपर आधारित अर्थव्यवस्था से अब धीरे से जो नॉन और या डीकार्बोनाइज करते हैं, कहते हैं इकोनॉमी को, उस दिशा में हम बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं।
जी। जी, जी, जी। हम्म।
एनर्जी के भी ट्रांजिशन के लिए, यानी पुरानी जो हमारी ऊर्जा के जो स्रोत थे उससे हट करके, जैसे अभी मैंने कहा आपको सोलर पावर पे, विंड एनर्जी पे बात करें, न्यूक्लियर पावर की बात करें, ये तमाम जो पावर के जो एनर्जी के जो स्रोत हैं, इसको बढ़ाने के लिए तकरीबन पैंतीस हज़ार करोड़ रुपए की राशि इस बार एनर्जी ट्रांजिशन के लिए बजट पे प्रावधान किया गया है।
हाँ, यस। हम्म, हम्म। राइट। हम्म, बजट में रखे। बहुत अच्छी बात है जी।
एनर्जी का स्टोरेज भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, यानी जो आप बिजली पैदा कर रहे हैं उसको कहीं आप संचित करके रखें और धीरे-धीरे उसका उपयोग हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसके लिए आजकल बैटरीज आप देखिए उस पर बहुत काम चल रहा है।
जी, जी।
तो एनर्जी स्टोरेज के लिए वो उसको एक कहते हैं advance cell chemistry.
Hmm.
Advance cell chemistry में ऐसी इलेक्ट्रोड और ऐसे कैथोड और एनोड बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो ज़्यादा से ज़्यादा बिजली को संचित करके रखे और लंबे समय तक चले, क्योंकि आपको अपनी बैटरी गाड़ियों के उपयोग में आपको लगेगी।
सही।
अब 300 किलोमीटर 400 किलोमीटर पे जाके आप चार्ज करा सकते हैं, तो 300 किलोमीटर तक आप निश्चिंत हो जाते हैं।
हम्म। यस।
इसके अलावा जो बैटरीज़ हैं इनको भी इस बार कोशिश ये हो रही है कि करीब 4000 मेगावाट तक की एनर्जी को स्टोर करने की इस बार इस वित्तीय वर्ष में सरकार की योजना है और उसके लिए वो उसको भी प्रोत्साहित कर रही हैं, जो बैटरी मैन्युफैक्चरर्स हैं उनको भी इंसेंटिवाइज कर रही है।
अच्छा। जी। हम्म।
ग्रीन क्रेडिट पेमेंट भी कर रही है। ग्रीन क्रेडिट पेमेंट का मतलब यह है कि वो ऐसे उद्योग जो कि अपनी निर्भरता कोयले पर आधारित जो बिजली है उससे कम करेंगे और जो ऊर्जा के अन्य स्रोत हैं, यानी नवीकरण ऊर्जा की बात कर रहे हैं, अगर रिन्यूएबल एनर्जी पे उनकी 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 निर्भरता बढ़ेगी तो उसको भी प्रोत्साहित करने के लिए सरकार ने बहुत सारी योजना बनाई है।
अच्छा। जी, जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
यानी सरकार अपनी तरफ से हर उस चीज़ को बढ़ावा दे रही है जो कि जो कार्बन के ऊपर हमारी निर्भरता को कम करे।
डेफिनेटली, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल।
और जैसे मैंने आपको से जिक्र किया, ये जलवायु परिवर्तन का मुख्य कारण जो है हमारे कार्बन के ऊपर जो हमारी निर्भरता है, वही उसका प्रमुख कारण है।
जी। सर, आपने बहुत अच्छी बात बताई और ये बिल्कुल सही भी है कि सरकार अपनी तरफ से कोई कमी नहीं रख रही है और दूरगामी जो दृष्टि है, दूरदृष्टि है, वो साफ नज़र आ रही है। 2070 की भी आपने बात की कि तब तक हम इसको ज़ीरो कार्बन पे ले आएँगे। और अभी हम देखते हैं कि लोगों में जागरूकता आई भी है। बहुत सारे जो संस्थान हैं वहाँ पर हम देखते हैं सोलर एनर्जी के लिए जो है उनकी छतों के ऊपर वो काम चल रहा है और उन्होंने लगा करके उसको यूज़ करना भी चालू कर दिया है। इलेक्ट्रिक वाली जो गाड़ियाँ हैं, बैटरी वाली जो गाड़ियाँ हैं, वो भी हम मार्केट में देख रहे हैं अब आ गई हैं, चाहे वो फोर व्हीलर हो या टू व्हीलर हो। तो सरकार के जो प्रयास हैं, जो उनकी योजनाएँ हैं, स्वागत योग्य हैं और लोगों की जो जागरूकता है वो और बढ़े, ये भी ज़रूरी है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपकी उपस्थिति का लाभ लेकर के आम लोगों से और क्या हम उम्मीद कर सकते हैं कि इस हम 2070 सरकार का टारगेट है, हम उसको 2065 में भी प्राप्त कर सकते हैं अगर लोगों का सहयोग इसी तरह से जागरूकता के साथ बना रहे। क्या कहना चाहेंगे इस पर?
इसमें देखिए, हमारी निर्भरता को कम करना ज़रूरी है, क्योंकि वही हमारा सहयोग हो सकता है। यदि हम ऊर्जा के संसाधनों का थोड़ा बुद्धिमत्तापूर्ण उपयोग करें और उसको हम अकारण हम कहीं जाने लगते हैं, जब तक कोई ख़ास वजह नहीं होती आप घर से न निकलिए।
हम्म। जी, जी।
और अब जब घर से आप बाहर निकलते हैं तो आप पेट्रोल और डीज़ल के ऊपर आपकी निर्भरता होती है। घरों में भी जब हम जब अपने किसी उपकरण का उपयोग करते हैं तो कोशिश करें कि वो स्टार रेटेड कंपनियों की ही चीज़ें खरीदें, जिससे कि बिजली की बचत हो।
जी, जी।
वो कहते हैं बिजली की बचत ही उसका उत्पादन है। तो तो कोशिश हमारी यही होनी चाहिए कि बिजली की जितनी बचत हो सके ऐसे उपकरणों का हम अपने घरों में भी उपयोग करें।
हम्म, यस।
और दूसरी चीज़ ये भी है कि जब हम जब ज़रूरत नहीं है तो हम एयर कंडीशनर चला रहता है, पंखे चलते रहते हैं, लाइट जली रहती है, उसको भी हम थोड़े से प्रयास के साथ उसको भी हम बंद करने की आदत अपने में भी डालें और अपने बच्चों में भी लाएँ, क्योंकि अगली पीढ़ी को ये सारी चीज़ें झेलनी है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन का असर आने वाली पीढ़ी पे भी बहुत ज़्यादा होने वाला है।
हम्म। सेव कर सकते हैं। यस। जी, जी। सर, मैं समझता हूँ कि इस निर्धारित समय में एक बहुत अच्छी चर्चा आपके रहने से और लोगों तक एक बहुत अच्छा संदेश गया है कि जलवायु परिवर्तन के साथ जो बढ़ता हुआ तापमान है उसमें एक आम आदमी की भूमिका क्या होनी चाहिए, सरकार के जो अपने प्रयास हैं उसकी भी बात हुई।
और मैं समझता हूँ कि इस कम समय में भी आपने जो महत्वपूर्ण बातें हमारे दर्शकों को बताई हैं वो बहुत काम की चीज़ें हैं और उस पर अमल करना चाहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you.
और दर्शकों, आपसे केवल यही कहना चाहेंगे कि आपकी बातें आपका अपना कार्यक्रम है, महत्वपूर्ण बातें आप तक पहुंचती हैं। कार्यक्रम की अगली कड़ी में एक नए विषय के साथ फिर मिलेंगे और आपसे करेंगे आपकी बात। तब तक के लिए नमस्कार।
मेरी अपनी सबकी है ये, मेरी अपनी सबकी है ये, आज ही नहीं कल की है ये, अपने हक अधिकार दिलाती आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें, आपकी बातें। हर।